एक बैटरी के साथ एक बल्ब लगा था, उसके बाजू में एक बल्ब और लगा दिया, बल्ब डिम हो गया। एक और बल्ब लगा दिया, इंटेंसिटी और डिम हो गई। एक बल्ब और लगा दिया, इंटेंसिटी और डिम हो गई। ऐसा क्या हो गया? कभी किसी इलेक्ट्रीशियन को देखा कि एंगल मेजर करते हुए वायरों को जोड़ रहा हो? नहीं जोड़ रहा होता, क्योंकि किरचॉफ साहब ने एक बहुत अच्छी बात अपन को बताई थी और वो जो लॉज उन्होंने अपन को बताए थे वो अपन देखने वाले हैं इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं। यार पता है, किसी साइंटिस्ट को देख के मन होता हो ना होता हो, किरचॉफ को देख के मेरा मन बड़ा होता है कि भगवान मुझे लेके चलो टाइम मशीन में बिठा के किरचॉफ के जगह पर मैं बन जाता हूं किरचॉफ, क्योंकि लॉज बड़े ही आसान है। बहुत सिंपल साधारण सी बात को ये अपन से करते हैं। क्या कहते हैं ये? ये कहते हैं यार एक बात बताओ, तुम्हारे पास अगर हजार रुपए तो तुम हजार रुपए तो खर्च करोगे ना यार, उससे ज्यादा करोगे क्या? यही तो ये बात बोल रहे हैं अपन को। बस पैसे की जगह करंट की बातें करने लगते हैं, वोल्टेज की बातें करने लगते हैं, तो लॉ बन जाते हैं, फेमस हो जाते हैं, बुक्स में आ जाते हैं, हमारी जिंदगी में हमारे सर के ऊपर बैठ के तांडव करना शुरू कर देते हैं। तो किरचॉफ साहब आए, उन्होंने ये कहा कि अगर आपके पास एक जंक्शन है, जंक्शन है मतलब जहां पर एक से ज्यादा वायर्स आपस में अटैच हो रहे हैं, जोड़ रहे हैं, आपने जोड़, जोड़ लगा दिया, बाजू वाले की डिश की केबल के ऊपर अपनी वायर डाल दी, या फिर वो वायर जा रहे थे Electricity के, वहां से ज्वाइन करके अपने घर में इलीगल कनेक्शन ले लिया। मतलब जब भी आपने कुछ जोड़ा जाड़ी करी तो उस जोड़ा जाड़ी के केस में क्या होगा, ये हमसे ये कहता है कि उस जंक्शन पर जितना करंट आएगा और जितना करंट जाएगा उसका एल्जेब्रिक सम जो है वो जीरो होता है। यानी algebraic sum of all the currents at a junction is always equal to zero. सीधी सीधी सी बात है। अब आप कहोगे जीरो कैसे होगा, तो भाई साइन कन्वेंशन लेंगे ना अपन, आने वाले करंट को पॉजिटिव बोलेंगे तो जाने वाले को नेगेटिव, या जाने वाले को नेगेटिव बोलेंगे तो आने वाले को पॉजिटिव। मतलब कि आपकी मर्जी है, आपको जिसको पॉजिटिव बोलना है पॉजिटिव बोलो, जिसको नेगेटिव बोलना है नेगेटिव बोलो। अब देखो ये क्या कह रहा था, यही जो मैंने आपसे कहा, इन्होंने क्या कहा, the algebraic sum of all the currents entering and exiting a node is equal to zero. अब यहां पर अपने पास एक छोटा सा डायग्राम है भाई, ये बिल्कुल सिंपल सा नोड ले लिया, ये हमारे आयन भाई ने बनाया, यहां से I one आया, यहां से आई टू गया, यहां से आई फोर गया, यहां से I three आया। सो, ये अपन से बोल रहा था जंक्शन पर सारे करंट का सम जीरो है, तो अगर जीरो है तो भाई ये बताओ इनकमिंग करंट कौन है, I one, यानी कि प्लस का I one, I to क्या है आउटगोइंग, यानी कि माइनस का आई टू, यहां पर आउटगोइंग करंट क्या है आई फोर, तो माइनस का आई फोर, इनकमिंग करंट क्या है I three, तो प्लस का I three is equal to zero. क्या मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूं क्या, I one plus I three is equal to I two plus I four.
जितने पैसे पापा ने दिए उतने ही तो खर्च करोगे। ये दोनों इनकमिंग है, I one और I three, और ये दोनों आउटगोइंग है। तो आप क्या ऐसा लिख सकते हो, sum of incoming is equal to sum of outgoing at a node. यानी कि इन अदर वर्ड्स हम लोग क्या कह सकते हैं Kirchoff's Current law को कि भाई आपके पास किसी नोड पर जितना करंट आएगा उतना ही करंट जाएगा। Sum of incoming current is equal to sum of outgoing current at a node. अब माने नहीं तुम लोग, मानते हो भी नहीं, है ना। एक छोटा सा क्वेश्चन ले लेते हैं। मान लीजिए यहां से 2 एम्पियर आ रहा है, यहां से अपने पास 3 एम्पियर आ रहा है, यहां से 1 एम्पियर जा रहा है, यहां से आपके पास I current जा रहा है, यहां से आपके पास 2 I current जा रहा है। अब आपसे कहा कि बताइए आई की वैल्यू क्या है, तो आप कहोगे बाबा जी ये है नोड, है कि नहीं? हाँ है। तो यहां से इनकमिंग कितना है 2, इनकमिंग कितना है 3, आउटगोइंग कितना है 1, तो माइनस का 1, आउटगोइंग कितना है आई, तो माइनस का आई, आउटगोइंग कितना है 2, तो माइनस का 2 I is equal to 0। लिख लिया आपने? जैसे ही लिखा, ये देखो ये आ चुका है आपके पास 4, 3 plus 2 5 minus 1 is equal to 3 I, तो आई की वैल्यू आ गई आपके पास फोर बाई थ्री एम्पियर। अगर बाई चांस आई की वैल्यू नेगेटिव भी आ जाए ना तो टेंशन मत लेना। क्यों नहीं लेना है अपन को टेंशन? क्योंकि आपने जो डायरेक्शन ली है वो आउटगोइंग ली है। अगर नेगेटिव आया इसका मतलब है इनकमिंग डायरेक्शन है। मैग्नीट्यूड वाइज तो बिल्कुल सही आंसर ही आएगा। और पता है Electricity में ज्यादा दिमाग नहीं लगाने का अपन को। करंट इज वेरी शाना एंड बैटरी इज बनिया। अभी बताता हूं इसका मतलब क्या होता है। अब देखो जैसे ये हुआ, अब अपन लोग आ जाते हैं इनके दूसरे लॉ की तरफ। दूसरा लॉ क्या कहता है? दूसरा लॉ भी यहीं से कुछ आता है, बट करंट की जगह वोल्टेज की बातें करता है। दूसरे लॉ को समझने के लिए अपन को एक चीज और समझनी पड़ेगी, और वो ये होता है कि अगर आपके पास कोई सर्किट है, मान लेते हैं ये एक आपके पास सर्किट है, ये लीजिए बैटरी वैटरी भी लगा देते हैं भाई, तुम लोगों को बिना बैटरी के अच्छा नहीं लगता है। अब अगर मैं आपसे कहता हूं कि यहां पर कितनी लूप हैं, तो लूप का मतलब क्या होता है? लूप का मतलब होता है कि भाई ये आपने जहां से स्टार्ट किया वहीं पे आके एंड किया, एक लूप। जहां से स्टार्ट किया वहीं पे आके एंड किया, दूसरी लूप। जहां पर स्टार्ट किया वहीं पर आकर एंड किया, तीसरी लूप। मगर किसी भी एलिमेंट को दोबारा से रिट्रेस नहीं करना है तुमको, मतलब कि तुम यहां से जाके यहां से जाके यहां से जाके यहां से जाके यहां वापस नहीं जा सकते, क्योंकि इस एलिमेंट को दो बार ट्रेस करोगे नहीं कर सकते। तो अगर आपके पास क्लोज लूप की बात की जाए तो जहां से आपने स्टार्ट किया है आप वहीं पर आकर एंड करने वाले हो, और यह आपसे कहता है लूप का सिस्टम। अब एक बात सोचो, तुम्हारे घर में 220 वोल्ट की सप्लाई आ रही है, तो क्या तुम अपने घर में किसी भी अप्लायंसेस को 220 से ज्यादा दे पाओगे? नहीं दे पाओगे ना। बस यही तो उन्होंने कहा है अपन से। इन्होंने ये कहा कि जब किसी लूप के अंदर आप होते हो, जैसे फॉर एग्जांपल आपके पास ये एक लूप है, इस लूप के अंदर 3 रेजिस्टेंस और 2 सेल लगे हुए हैं। अब ये सेल का जो बड़ा वाला डंडा होता है ये होता है पॉजिटिव, और जो छोटा वाला डंडा होता है ना ये, ये होता है नेगेटिव। तो ये चाहता है कि करंट इधर से जाए इधर, ये चाहता है करंट इधर से जाए इधर। इतना सोचने की जरूरत नहीं है अपन को, जो तुम्हें डायरेक्शन माननी हो मान लेना, नेगेटिव आए तो समझ लेना गलत मानी है, मतलब डायरेक्शन उल्टी करनी है अपन को, बाकी और कोई दिक्कत नहीं है अपन को, ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है। जितना करंट इस बैटरी ने दिया है उतना ही करंट ये बैटरी वापस लेगी। बैटरी इज बनिया, B stand for battery, B stand for बनिया। जितना करंट देगी उतना करंट लेगी। एंड करंट इज वेरी शाना। अगर करंट, मैं अभी यहां पर ना एक स्विच लगा हुआ है board, अब मैं इंसुलेटर पहना हुआ हूं, मैं उसमें हाथ डाल देता हूं, क्या मेरी लाइफ झिंगा लाला हो जाएगी क्या? नहीं होगी, क्योंकि करंट बहुत शाना है। करंट बोलेगा सुनो बाबा जी, आपने अगर मैं आपकी बॉडी में अंदर आया तो मेरे को वापस जाने का कोई रास्ता तो दो। मैंने कहा नहीं दूंगा, तो वो कहेगा आऊंगा ही नहीं। मगर अगर मैं जमीन पे खड़ा हो जाता इंसुलेटर हटा के, तो क्या होता, यहां से करंट एंट्री करता, होता हुआ जमीन में चला जाता, अपनी लाइफ हो जाती। समझ गए ना तुम क्या? हाँ, इसीलिए ध्यान से, करंट इज वेरी शाना। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है और हर जगह पर बैठा हुआ है। करंट के पास तो पहले से एआई बैठा हुआ है। अब आ जाओ जरा यहां पर, अगर अपन एक लूप के अंदर हैं तो जितना ईएमएफ आपने दिया है सेल की जो पोटेंशियल डिफरेंस है उतना ही तो इनके ऊपर ड्रॉप होगा आई इंटू आर। तो एक किसी भी लूप के अंदर जितना आपने ईएमएफ दे रखा है और जितना ड्रॉप हो रहा है आई इंटू आर, इसका सम जो होता है क्लोज लूप के अंदर वो जीरो होता है। It states that the algebraic sum of all EMF and potential drop in a closed loop is equal to zero. तो ये आपके पास एक लूप के अंदर ईएमएफ और पोटेंशियल ड्रॉप का सम जीरो होता है। बिल्कुल साधारण शब्दों में मैंने आपको समझा दिया। अब आप कहोगे बाबा जी सम कर रहे हो, जीरो कैसे आएगा? तो साइन कन्वेंशन फॉलो करना पड़ेगा। साइन कन्वेंशन क्या कहता है कि अगर मान लीजिए आप जब लूप लिख रहे हैं उस समय अगर आप बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से बाहर आए तो आप लिखोगे प्लस ई। अगर आप बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से बाहर आए तो आप लिखोगे माइनस ई। अब एक और तरीका बताता हूं आईआर के लिए। आईआर क्या कहता है अपन से, ये जहां से करंट एंटर करेगा वो पॉजिटिव, जहां से लीव करेगा वहां नेगेटिव लगा देना, क्योंकि हायर वोल्टेज से लोअर ही जाता है। अब अगर करंट आई है और रेजिस्टेंस आर है और अगर आप करंट की डायरेक्शन में जा रहे हो तो ऑब्वियसली आप माइनस से निकल रहे हो तो माइनस आई आर. अगर आप यहां पर देखो करंट इधर जा रहा है, आप अपोजिट जा रहे हो, करंट के अपोजिट जाओगे तो प्लस आई आर और नहीं तो प्लस माइनस का साइन बना लेना। अगर आप बाहर निकल रहे हो प्लस से तो प्लस का आई आर और माइनस से निकल रहे हो तो माइनस का आई आर. बस बात खत्म। एक क्वेश्चन करेंगे तो दिमाग के अंदर ये पिक्चर क्लियर हो जाएगी। और क्वेश्चन ये है, ये सर्किट डायग्राम आपको दिया हुआ था और आपसे कहा गया था I one निकाल कर लाओ। मैंने आपको जानबूझकर यहां पर सॉल्व इसलिए कर दिया, टाइम बचा सके यहां पर, और कुछ नहीं है इसका सेंस। अब यहां पर गौर से देखो, यहां से करंट आ रहा है, कितना करंट है इस सेक्शन में? I one. तो यहां से एंटर कर रहा है तो इसको प्लस और इसको माइनस। फिर ये देखो यहां से I three current निकला, करंट की डायरेक्शन में ये प्लस और ये माइनस। फिर यहां पर देखो बैटरी, यहां से करंट ऐसा जा रहा है तो ये प्लस और ये माइनस। मुझे I one की वैल्यू निकाल कर लानी थी। अब I one की वैल्यू निकाल कर लानी थी तो यहां पर देखो एक अननोन दिख रहा है I one, एक दिख रहा है I three और एक दिख रहा है आई टू। तीन अननोन है तो तीन इक्वेशन चाहिए, तब जाकर तो अपन निकाल पाएंगे। तो मैंने कहा ठीक है एक काम करते हैं, यहां से कितना आ रहा है I three, यहां से दो पार्ट में डिवाइड हो रहा है, एक इधर जा रहा है अपने पास आई टू, ऊपर जा रहा है I one. तो मैं लिख सकता हूं क्या I three is equal to I one plus I two, simple सी बात। अच्छा यहां पर यह दिमाग बिल्कुल नहीं लगाना है कि I three यहां से I one चला गया तो आई टू को मैं लिख देता हूं कुछ और। भैया जो उसने दे दिया है वो हमें मानना है। उसने कहा यहां से तो करंट निकल ही नहीं सकता, यहां से करंट अंदर आना चाहिए था, या इस बैटरी से कैसे निकल रहा है, इधर जाना चाहिए था। अपन को कुछ नहीं सोचना, जो उसने डायरेक्शन दे दी है वो मानेंगे। अब अपन लूप लिखना शुरू कर रहे हैं दोस्तों। देखो पहली लूप मैंने इसको नाम दे दिया A B C D E F A. तो पहली लूप में क्या लिख रहा हूं, पहली लूप में लिख रहा हूं B C D E B. अब देखो आप बी से सी गए, कुछ नहीं मिला। अब आप इधर जा रहे हो, करंट कितना है इस सेक्शन में I one. अगर करंट I one है और आप कहां से निकल रहे हो, नेगेटिव से, आगे बढ़े, कहां से निकले, नेगेटिव से निकले, तो I one into thirty minus का, क्योंकि माइनस से निकले। फिर आगे बढ़े, यहां से कुछ नहीं, फिर यहां से कहां से निकल रहे हो, बैटरी के पॉजिटिव से निकल रहे हो, तो प्लस का ट्वेंटी। फिर आगे बढ़ो, I three current है, कहां से निकले, माइनस से, तो I into are minus का twenty into I three. Cell या बैटरी तो अपन को डायरेक्ट वोल्टेज देता है, इसलिए उसको डायरेक्ट लिखते हैं, मगर रेजिस्टेंस के ऊपर तो I into are लिखना पड़ेगा। तो ये अपनी लूप कंप्लीट हो गई। जैसे ही कंप्लीट हुई मैंने कहा नहीं भाई मुझे I three नहीं चाहिए यहां पर, तो I three की वैल्यू क्या थी, I one plus I two, उठाओ और यहां पर रख दो। जैसे ही रखोगे तो यहां पर क्या आ जाएगा अपने पास, माइनस का थर्टी I one और ये आपके पास कितना था ट्वेंटी, ये ट्वेंटी और ये twenty I three. Twenty I three क्या है आपके पास, ट्वेंटी I three minus का था, माइनस का था तो आपके पास क्या हो गया, I three की जगह पे I one plus I two, minus thirty minus twenty minus fifty, minus का ट्वेंटी I two plus का twenty is equal to zero. इन दोनों माइनस वालों को उधर ले जाओ, हो जाएंगे प्लस, और ये एक, एक, एक साइड इक्वल टू में आ जाएगा ट्वेंटी, जीरो कॉमन होके क्या हो गया कैंसिल, क्या बचा five I one plus two I two is equal to two. अब जैसे ही आपके पास बचा, अब एक इक्वेशन तो तैयार हो गई आपकी I one I to में, मुझे तो I one निकालना था। अब अगली लूप की तरफ चलें तो देखो मैंने कौन सी लूप ली है, A B C D E F A. कारण है इसके पीछे कितने एलिमेंट है, वन टू थ्री, सिर्फ तीन चीजें आएंगी मेरी इक्वेशन के अंदर, क्योंकि तीन चीजें आएंगी मेरी इक्वेशन के अंदर, छोटी इक्वेशन बनेगी। आप में से कई लोग सोच रहे होंगे बाबा जी ये लूप भी तो ले सकते थे, बिल्कुल ले सकते थे, आंसर सेम आएगा, बिल्कुल ले सकते थे। सो अब अपन देखते हैं A B C D E F A.
अगर इस लूप में देखें तो ए से बी गए कुछ नहीं मिला, बी से सी गए कुछ नहीं मिला। अब देखो आगे बढ़े, कहां से निकले? माइनस से। कितना करंट है? I one, तो माइनस का थर्टी I one. फिर आप देखो कहां से निकले आप, इधर आए, इधर आए, इधर आए, ये आप गए। अब आप जा रहे हो करंट के अपोजिट, आप कहां से निकले? प्लस से, और करंट कितना है? आई टू, तो प्लस का ट्वेंटी I to. फिर आप कहां से निकले? बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से, माइनस से निकले, तो माइनस का eighty is equal to zero. अब आप इसको सिंप्लीफाई कर दो, 80 को उधर ले जाओ और जीरो कॉमन ले लो, तो ये हो जाएगा three I one plus two I two is equal to eight, क्योंकि 80 का जीरो तो कैंसिल हो चुका है। ये आपके पास आ चुका है सेकंड इक्वेशन, ये आपके पास आ चुका है फर्स्ट इक्वेशन। दिमाग ज्यादा नहीं लगाना है, सिर्फ I one निकालना था। ये आ चुका है, देखो दो इक्वेशन आ गई। अब मुझे तो I one चाहिए था, आई टू तो डायरेक्ट कैंसिल हो रहा है, दोनों को माइनस कर दिया तो ये माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, तो ये आ चुका है अपने पास एट I one, ये हो गया कैंसिल। ये कितना बचा? माइनस का सिक्स, तो अपने पास क्या निकल के आया? I one is equal to minus का सिक्स बाय एट, यानी कि माइनस का three by four ampere. Minus का मतलब क्या है? डायरेक्शन जो दी गई थी उसके अपोजिट डायरेक्शन होगी, बट अपन को कुछ सोचना नहीं है, उन्होंने दे दिया था, अपन ने मान लिया। दो लूप, कहानी खत्म। थोड़ा और आसान, चलो एक आसान क्वेश्चन ले लेते हैं, आया हुआ क्वेश्चन ले रहे हैं। आपसे कहा गया कि एक फाइव वोल्ट की बैटरी है, इंटरनल रेजिस्टेंस नहीं दिया है, is connected across a 200 volt, 200 volt की बैटरी से कनेक्टेड है और रेजिस्टेंस कितना दे रखा है? 39 ओम। आपसे कहा गया कि करंट की वैल्यू निकाल कर लाओ। ठीक है भाई, निकाल देते हैं, एक ही लूप दिख रही है ना, शुरू कर दें लगाना, चलो लगाना शुरू कर देते हैं। यहां से माइनस से निकले, माइनस का 5, आगे बढ़े, कहां से निकले? प्लस से निकले, प्लस का 200। क्योंकि अपन ने करंट इसमें ऐसा माना है तो यहां से पॉजिटिव, यहां नेगेटिव, तो आप कहां से निकल रहे हो? आप निकल रहे हो नेगेटिव से, तो ये हो जाएगा माइनस का 39 I is equal to क्या हो गया? जीरो, क्योंकि जहां से शुरू किया वहीं खत्म हो गया आपके पास, लो हो गया। भाई ये देखो, ये कितना मिला आपके पास? 195, और ये 39 चला गया इधर, और ये आ गया 39 डिवाइड में, तो 195 अपॉन 39 करोगे, आंसर आ जाएगा 5 एम्पियर। आया हुआ क्वेश्चन है बोर्ड्स में। अब आपको एक नई चीज दिखाता हूं। अगर मुझसे कहा गया Open Loop KVL लिखकर दिखाओ, Open Loop KVL, अच्छा Open Loop KVL क्या होता है अपने पास? Open Loop ये होता है जब आपने जहां से स्टार्ट किया, अगर आप वहां खत्म नहीं कर रहे हो। मान लो मैं ए से स्टार्ट करूं और मैं खत्म कहां पर करूं? बी पर, तो ये Open Loop KVL है, ये क्लोज लूप KVL नहीं है, क्योंकि स्टार्टिंग और एंडिंग पॉइंट सेम नहीं है। अब क्या करें अपन लोग? अब अपन ये करेंगे, देखो यहां पर क्या करते हैं, जहां से स्टार्ट करते हैं उस पॉइंट का पोटेंशियल मान लेते हैं, वीए मान लिया, जहां एंड करते हैं उस पॉइंट का पोटेंशियल मान लिया वीबी।
अब अपन क्या करेंगे, इस पॉइंट का पोटेंशियल VA है तो लिख दो VA। अब आगे बढ़े, आगे बढ़े, करंट की डायरेक्शन में ये प्लस, ये माइनस, ये प्लस, ये माइनस। अब देखो यहां से I करंट कहां से आ रहा है, कहां जा रहा है, अपन को सोचने की कोई जरूरत नहीं है। आप ये मत दिमाग लगाना कि यार हवा में करंट कहां से आ गया होगा, अरे यार सर्किट होगा, अपन को सिर्फ एक पार्ट दिया हुआ है। ये देखो कहां से निकले तुम, माइनस से, करंट कितना है आई, तो ये हो जाएगा माइनस का I R one. फिर आगे बढ़ो, ये बढ़े अपन आगे, ये माइनस से निकले अपन बैटरी के, तो ये हो गया माइनस का ई वन। फिर अपन आगे बढ़े, यहां से देखो ये करंट की डायरेक्शन में आगे जा रहे हैं, तो ये कितना आएगा माइनस, माइनस का I R to, तो ये हो गया माइनस का I R to. फिर अगर आप आगे बढ़ो यहां पर तो आप देखोगे कि ये आप कहां से निकल रहे हो बैटरी के, पॉजिटिव से, तो ये हो जाएगा प्लस का E two is equal to, क्योंकि आप खत्म कर रहे हो बी पर, बी आपका इनिशियल पॉइंट नहीं है और इसका पोटेंशियल आपने VB इसीलिए लिख दिया था, तो इक्वल टू VB। सो आपने कहां से स्टार्ट किया, आपने स्टार्ट किया ए से, तो VA minus I R one minus E one minus I R two plus E two is equal to VB। So ये आपके पास आ गई Open Loop KVL। जहां से शुरू करते हैं वहां का पोटेंशियल मानते हैं, जहां पर खत्म करते हैं इक्वल टू में वहां का पोटेंशियल लिख देते हैं। अगर क्लोज लूप होती तो इक्वल टू जीरो लिख देते, टेंशन ही नहीं लेते, बट यहां पर Open Loop है, ध्यान रखना मैं यूज करूंगा कॉम्बिनेशन ऑफ सेल के टाइम पर, और कुछ अच्छे questions में भी इसका यूज होता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना, और कमेंट में बताओ कि कैसे लग रहे हैं वीडियोस और क्या और चाहिए तुमको। हम पूरी कोशिश करेंगे कि इस बार तुम्हें वो चीज और प्रोवाइड कर सकें। तो इस वीडियो में तो इतना ही, जय हो।